हेलो स्टूडेंट्स, हम लोग टाइप्स ऑफ क्रॉपिंग और क्रॉपिंग पैटर्न ऑलरेडी स्टडी कर चुके हैं। तो इस ट्यूटोरियल के साथ हम लोग, जो कि थर्ड ट्यूटोरियल है, हम कुछ क्रॉप्स के बारे में स्टडी करेंगे और इसे हम अगले ट्यूटोरियल तक कंटिन्यू करेंगे। तो इस ट्यूटोरियल का हमारा टॉपिक है Major Crops, यानी प्रमुख फसलें, और हम चूँकि इसको इंडियन कॉन्टेक्स्ट में लेके चल रहे हैं। लेकिन फिर मैं आपको याद दिला दूं कि ये तो chapter explanation series है जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि हमें पहले चैप्टर को ही स्टडी करना चाहिए। तो चैप्टर स्टडी करने के बाद फिर आपको इसके नोट्स चाहिए होंगे पॉइंट्स में, जो ज़रूरी है बहुत। तो वो Notes-Series आप हमारी देख लीजिए, वहाँ से आपको नोट्स और साथ में एक्सप्लेनेशन मिल जाएगा और हमारी पीडीएफ आप वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हो, जो एग्ज़ाम में पूछे गए क्वेश्चंस पर बेस्ड होती है। मतलब बहुत बच्चे परेशान रहते हैं कि सर इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बता दीजिए। हमारी Notes-Series उन्हीं पे बेस्ड है और हम उसे अडाप्ट करते रहते हैं according to the questions asked in the previous examinations. तो वो अपडेट होती रहती है because we have are the original creator of those notes, तो हम उसे अपडेट करते रहते हैं। एनीवे, यहाँ पे फोकस करते हैं। A variety of food and non food crops are grown in different parts of the country. तो हमारे देश में विभिन्न पार्ट्स में तरह तरह की फूड क्रॉप्स उगाई जाती हैं। अगर क्रॉप्स होती क्या हैं? देखिए भाई, प्लांट्स ही होते हैं। क्रॉप्स क्या होती हैं? प्लांट्स ही होते हैं। लेकिन जब हम उन्हें कल्टीवेट करके ग्रो करते हैं, फूड के लिए कर सकते हैं या कॉमर्शियल क्रॉप है, बेचकर पैसा कमाना चाहते हैं, किसी भी मकसद से जब हम उन प्लांट्स को थोड़ा सा एक लार्ज एरिया में उगाते हैं और फिर हमें इसको हार्वेस्ट भी करना होता है, यानी इस प्रकार से जो पूरी प्रैक्टिसेस होती हैं वो जब प्लांट्स तैयार होते हैं तो उन्हें हम क्रॉप कहते हैं कि आप उन्होंने बोया था और आपकी फसल तैयार है और बाद में आप इसे काटोगे भी। तो भारत में तरह तरह की फसलें बोई जाती हैं। उसका कारण ये है कि आप जानते हैं कि लगभग all major physical features India के, कि हमारा रेगिस्तानी इलाका भी है, पहाड़ी इलाका भी है, पठारी पार्ट भी है, मैदानी इलाका भी है। तो उसी हिसाब से कि सॉइल में, क्लाइमेट में वेरिएशंस देखने की वजह से हमारे यहाँ कल्टीवेशन प्रैक्टिसेस में भी वेरिएशन देखने को मिलता है। Major crops grown in India rice, अब जैसे मुख्य तो Rice हो गई, wheat हो गई, और millets, pulses, टी एटसेट्रा। और Rice wheat सिर्फ इंडिया की नहीं है, वर्ल्ड में नंबर वन एंड टू क्रॉप्स में। उसके बाद हम maize को शामिल कर लेते हैं, ये फसलें मानी जाती हैं। शुगर केन है, ऑयल सीड्स हैं, कॉटन है, जूट है। अब कॉटन जूट तो खाने के लिए नहीं उगाई जाती, ऑयल सीड्स भी यूज होती हैं कंजम्पशन के लिए, लेकिन शुगर केन है, कॉटन है, जून है, जूट है, खासकर कॉटन है, जूट या कॉफ़ी हो गई, टी हो गई, ये सब तो कॉमर्शियल क्रॉप्स भी हैं। तो इस तरह से सबसे पहले जो हम पिकअप करते हैं वो है Rice. और आपके जो सिलेबस है उसमें अभी जो सिलेबस लेटेस्ट है इस वीडियो को बनाए जाने तक, उसमें मैप भी है Rice और wheat से रिलेटेड, तो उसको भी हम कर लेंगे जो बुक में दिया गया है। तो Rice आप साइंस के स्टूडेंट भी हैं तो इसका नेम क्या है, साइंटिफिक नेम? अब उसे है ओरिजा और उसके बाद आप इसे सेटाइबा पढ़ लीजिए या सेटिबा पढ़ लीजिए, ये इसका साइंटिफिक नेम है। It is the staple food, मुख्य फसल है, crop of a majority of the people in India. Bharat में ज़्यादातर लोगों की मुख्य फसल क्या है? Rice है। आप देखिए पश्चिम बंगाल चले जाइए, हम्म, उत्तर भारत में, दक्षिण भारत में ना, पश्चिम बंगाल तो मछली भात वगैरह खाते हैं, तो भात चावल। Our country is the second largest producer of rice in the world. भाई चाइना से मात खा जाते हैं ना हम लोग, तो दुनिया में दूसरे नंबर के प्रोड्यूसर हैं हम लोग। हालांकि ये मानसून सीजन की फसल है, तो मानसून रीजन्स में खासकर एशिया में इसका प्रोडक्शन होता है नाइन्टी परसेंट, और भारत में सबसे ज़्यादा क्षेत्र है Rice कवर में, लेकिन चाइना लीड करता है वर्ल्ड प्रोड्यूसर होने के नाते। दूसरे नंबर पे इंडिया, उसके बाद फिर इंडोनेशिया। तो कोई भी फसल आपको पढ़नी है तो कम से कम उसको किस तरह का टेम्परेचर चाहिए होता है, उसके ग्रोइंग सीजन कौन होते हैं, रबी है, खरीफ है, जैद कौन सी फसल है, और अगर सॉइल का पता हो तो अच्छी बात है, और लीडिंग प्रोड्यूसर्स पता हो, और भारत के कुछ स्टेट्स पता होने चाहिए, इतनी जानकारी आपको होनी चाहिए। तो it is a kharif crop, kharif crop है, और इसे जो टेम्परेचर है ट्वेंटी फाइव डिग्री सेल्सियस है। देखिए खरीफ क्रॉप का मतलब ये है कि ये बरसात के सीज़न में बोई जाती है और उस वक्त गर्मी भी काफ़ी ज़्यादा होती है, ह्यूमिडिटी काफ़ी होती है, मतलब वातावरण में जो नमी होती है हवाओं में, इसी वजह से अब गर्मी में पसीना क्यों आता है, क्योंकि हवाओं में नमी होती है, मॉइस्चर होता है। ठंडियों में जो हवाएं चलती है सूखी होती हैं, इसलिए आपको क्रीम वगैरह और वैसलीन वगैरह यूज़ करनी पड़ती है ना, और होठ फट जाते हैं, चेहरे पे झुर्रियाँ पड़ने लगती हैं, क्योंकि हवाएं सूखी होती हैं, उनमें नमी नहीं होती, ह्यूमिडिटी नहीं होती। आपको अलग से मॉइस्चर का यूज़ करना पड़ता है अपने फेस को, अपने शरीर को नम बनाए रखने के लिए, सॉफ्ट बनाए रखने के लिए। ये आपकी खरीफ क्रॉप हो गई, और इसको टेम्परेचर लगभग कितना चाहिए होता है, अबव ट्वेंटी फाइव, यानी कि प्लस ट्वेंटी फाइव डिग्री सेल्सियस। इसमें आपको चेंजेस देखने को मिल सकते हैं, लेकिन जो बुक में दिया है मैं उसी को पिकअप कर रहा हूँ। और ट्वेंटी फाइव डिग्री सेल्सियस प्लस में इसे ह्यूमिडिटी अच्छी चाहिए होती है, और ह्यूमिडिटी अच्छी तभी होती है जब रेन का सीजन होता है, इसलिए जो इसको रेनफॉल चाहिए होती है वो प्लस हंड्रेड सेंटीमीटर चाहिए, तो पानी भी अच्छा खासा चाहिए। तो खरीफ, टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी और ये रेन से रिलेटेड है, लेकिन इरिगेशन फैसिलिटीज़ को अगर हम यूज़ करें तो हम उन स्टेट्स में भी उगा सकते हैं, उन क्षेत्रों में भी उगा सकते हैं जहाँ पे लेस रेनफॉल होती है। तो in the areas of less rainfall it grows with the help of irrigation, सिंचाई, यानी कि नदियों के पानी को हम लोग नाली बना बना के ले जाते हैं तो वो नहर कहलाती है, नहरों के माध्यम से या पंपिंग सेट्स लगा के आप यूज़ कर सकते हैं पानी को, ग्राउंड वाटर को। और अगर हम मिट्टी की बात करें तो चूँकि चिकनी मिट्टी यानी क्ले मिट्टी ज़्यादा अच्छी है इसके लिए, क्योंकि वो पानी रिटेन कर सकती है, क्योंकि जो Rice की पैदावार के लिए, पैडी के लिए पानी खेत में भरा होना चाहिए, उसी में पौधे हमेशा डूबे रहें, ऊपर से गर्मी भी मिलती रहे। तो जब भी टेम्परेचर पूछा जाए तो आप पंद्रह से सत्ताईस डिग्री लिख सकते हो, और रेनफॉल पूछी जाए तो हंड्रेड से हंड्रेड फिफ्टी आप लिख सकते हो। और कुछ, और कुछ वैरायटी पूछी जाए तो, तो मुझे तो याद आ रही है, आ, आप मंसूरी चावल बहुत फेमस है, बासमती चावल है, सोनम है, भाई हमारे इलाके में बोई जाती है तो मैं आपको बता रहा हूँ। और थाईलैंड जो है ना वो जो है इसका बड़ा एक्सपोर्टर है, एक्सपोर्टर बाहर भेजता है, एक्सपोर्ट करने में नंबर वन। आइए आगे चलते हैं और ये देखिए धान के खेत दिखाए गए हैं।
और नीचे ये आपका Rice का प्रोड्यूसिंग से रिलेटेड मैप है, और मैप तो अभी हम देख लेंगे। Rice is grown in the plains of north, देखिए भाई उत्तरी भारत के मैदान में, हम्म, जो कि भारत का हम जिक्र कर रहे हैं, और भारत का जो पूर्वोत्तर क्षेत्र है नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया, वहाँ पे भी कोस्टल एरियाज हैं। आपने वेस्टर्न घाट और ईस्टर्न घाट पढ़ा होगा क्लास नाइन में, और जो डेल्टाइक रीजन्स हैं, गंगा के जो डेल्टा रीजन्स हैं और भी नदियों के जो डेल्टा रीजन्स हैं उनमें तो development of dense network of canal irrigation and tubewells. तो भाई पानी की फसल है तो इरिगेशन और ट्यूबवेल्स इन सब का नेटवर्क, इसकी वजह से क्या है ना कि लेस रेनफॉल एरियाज़ में भी Rice ग्रो हो रहा है, यानी कि पैडी कल्टीवेशन हो रहा है, जिसकी वजह से पंजाब में भी ग्रो होता है, वो लेस रेनफॉल एरिया में आता है, हरियाणा में भी होता है, और जो वेस्टर्न उत्तर प्रदेश है वहाँ पे भी, और राजस्थान में भी उगा लिया जाता है because of irrigation. तो इरिगेशन से रिलेटेड ये स्टेट्स हो गए, और बाकी भाई उत्तर भारत में तो पूर्वोत्तर क्षेत्र में डेल्टाइक रीजन में वैसे ही पानी रहता है। इसका मैप ले लेते हैं, ये देखिए मैप आपको नज़र आ रहा है। तो मैप में आपसे मेजर और माइनर एरिया पूछा जाता है। तो जो हल्के हल्के कलर में आपको दिखाई दे रहा है, ये हरा हल्का, ये माइनर एरिया है, यानी जो पंजाब, हरियाणा और ये जो वेस्टर्न उत्तर प्रदेश है आपका लगभग, तो यहाँ पर लेस रेनफॉल है, उसके बावजूद भी यहाँ पर हम जो फैसिलिटीज़ हैं इरिगेशन की उनसे रिलेटेड प्रोडक्शन एरिया हम इन्हें मान सकते हैं। और जो मेजर एरियाज़ हैं वो थोड़ा डार्क ग्रीन से हैं। तो ये देखिए हिस्सा है, मैं इसी एरिया में रहता हूँ। और ये देखिए आपका कोस्टल प्लेन एरिया है, ये देखिए थोड़ा बहुत कोस्टल प्लेन एरिया है, तो यहाँ पे भी अच्छा खासा प्रोडक्शन होता है। ये जो आप जगह जगह देख रहे हैं ना, ये दरअसल डेल्टाइक रीजन्स होते हैं ना, कावेरी का हो गया, कृष्णा का हो गया, गोदावरी का हो गया, महानदी का हो गया, गंगा का डेल्टा बहुत फेमस है दुनिया भर में। तो मेजर एरियाज आप ऐसे करके ऐसे करके कवर कर दीजिए, हो जाएगा मेजर एरिया। और माइनर एरिया आप ऐसे करके ऐसे करके कवर कर दीजिएगा, होगा माइनर एरिया, है ना। थोड़ा सा प्रैक्टिस कर लेंगे तो आपको आ जाएगा। और हाँ, पूर्वोत्तर क्षेत्र क्यों भूल रहे हैं हम, असम भी तो मैदान है, ब्रह्मपुत्र नदी ऐसे प्रवेश करती है और ऐसे बहती है और आगे गिरती है, तो ब्रह्मपुत्र का प्लेन ये यहाँ भी प्रोडक्शन होता है। सीढ़ीनुमा खेत बनाए जाते हैं ना, उनमें इनका प्रोडक्शन होता है, जहाँ पर जो पहाड़ी क्षेत्र है। और मैदानी क्षेत्र में तो आप जानते ही हैं प्लेन एरिया। तो ये हो गया आपका major and minor producing areas. अब ये सब फीके पड़े हैं। अब देखिए हम wheat वाले में आएंगे ना, तो देखिएगा आप ऊपर का हिस्सा कवर होगा, इधर हम नहीं आएंगे। तो चलिए इस मैप को हटाते हैं यहाँ से। अब आते हैं wheat पे। सबसे पहले wheat का जो साइंटिफिक नेम है, भाई आप साइंस के स्टूडेंट भी तो है ना, तो ये है ट्रिटिकम। ये बुक में नहीं दिया गया है लेकिन मेरा मन था, मैंने बता दिया आपको। और एस्टिवम, यस ये है। तो इसको भी स्टडी करते वक्त भाई आप जो इसमें जो दिया गया है वो तो ज़रूरी है, ये टेम्परेचर, रेनफॉल एटसेट्रा, सॉइल, तो उसकी भी जानकारी हम करेंगे। This is the second most important cereal crop. भाई चावल के बाद ये सेकंड नंबर पे स्टेपल क्रॉप है इंडिया की। It is the main food crop in north and north western part of the country. तो उत्तर भारत में और साथ में जो नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट है हमारा कंट्री का, वहाँ पे स्टेपल फूड के रूप में काम करती है दिस रबी क्रॉप। ये रबी क्रॉप है भाई, कौन सी क्रॉप है? रबी क्रॉप है। अब समझ गए आप, मानसून सीजन खत्म हुआ, अक्टूबर नवंबर में ठंडी का सीजन शुरू हुआ, इसकी सोइंग सीजन स्टार्ट हो जाएगी। उधर जाके मार्च अप्रैल में ये जो है कटेगा ना, तो दिस इज़ द सीजन. ठीक अपोजिट है, इसे रेनफॉल कम चाहिए होती है, मतलब बहुत कम सिंचाई चाहिए होती है, टेम्परेचर कम चाहिए होता है, ह्यूमिडिटी कम चाहिए होती है, खेत में पानी भरा नहीं रहना चाहिए। एनीवे चलिए पहले देखते हैं इसमें क्या लिखा है। तो this rabi crop requires a cool growing season. हाँ, कूल ग्रोइंग सीजन चाहिए भाई, और सनशाइन ब्राइट चाहिए जब ये पकने के लिए तैयार होती है। मार्च अप्रैल में अच्छा खासा सनशाइन मिलता रहता है इसको, और इसके पहले आपको कूल सीजन मिल जाता है। It requires 50 to 75 centimetre of rainfall evenly distributed over the growing season. तो समय समय पे इसकी सिंचाई करनी पड़ती है। कहते हैं कि 3 सिंचाई कम से कम तो गेहूँ लेता ही लेता है। और रेनफॉल इसकी 50 टू 75, मतलब आपको अगर Rice और wheat में थोड़ा कन्फ्यूजन हो रहा हो तो आप जो टेम्परेचर है ना उसे इस तरह से लीजिए। जैसे मैंने वहाँ पे लिखा था, अ, 15 से 27, तो आप यहाँ पे दो दो तीन तीन कम कर दीजिए, जैसे 12 कर दीजिए और इधर आप इसको 25 कर दीजिए। रेनफॉल मैंने वहाँ 100 कहा था, यहाँ 50 कर दीजिए। वहाँ 100 से 150 कहा था तो आप इसे 75 कर दीजिए, 150 का आधा आधा कर दीजिए। इधर रेनफॉल में, रेनफॉल में आधा कर दीजिए और टेम्परेचर में बस ज़्यादा ज़्यादा तीन तीन घटा दीजिए, बस ज़्यादा नहीं करना है आपको, उससे कोई नंबर कटने वाला नहीं है आपका। और जो मिट्टी है सॉइल, वो वेल ड्रेन्ड होनी चाहिए, मतलब पानी रुकना नहीं चाहिए। तो जहाँ पे पानी रुकने की आवश्यकता नहीं है उसे वेल ड्रेन्ड हम सॉइल कहते हैं, ठीक है ना। पानी बह जाए, मतलब पानी नीचे भी जाए, सींच भी उठे और बह भी जाए। There are two important wheat growing zones. तो भारत में wheat ग्रोइंग जोन्स के टू इंपॉर्टेंट क्षेत्र हैं। एक तो गंगा सतलज का मैदान है जैसे पंजाब, हरियाणा ये सब, और in the north west and black soil region of Deccan. और डेक्कन का जो प्लेटो है वहाँ पे आप काली मिट्टी पाई जाती है, आप जानते हैं, तो वहाँ पे भी गेहूँ का उत्पादन होता है। The major wheat producing states are Punjab हो गए, हरियाणा हो गए, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, बिहार, राजस्थान। आप शुरू के ये पंजाब हरियाणा याद रखेंगे तो भी काम चल जाएगा। wheat वैसे नेटिव फसल नहीं है, कहा जाता है कि ये पैलेस्टाइन में ओरिजिनेट हुई थी, फिर वहाँ से दुनिया भर में फैल गई, और प्रोटीन में रिच भी होती है, कार्बोहाइड्रेट है, विटामिन्स हैं, और बहुत ही हार्श टेम्परेचर को बर्दाश्त कर सकता है wheat का प्लांट। हार्श का मतलब विंटर यानी डाउन तापमान को, या हम ये कह सकते हैं कि इसकी अडाप्टेबिलिटी अच्छी खासी है। तो ये साइबेरियन इलाकों में भी हो सकता है, तो ट्रॉपिकल रीजन्स में भी हो सकता है, मतलब रशियन wheat भी हमें देखने को मिल सकता है और इंडिया में भी देखने को मिल सकता है। और इसमें भी देखें तो भाई चाइना लीड करता है और इंडिया सेकंड नंबर पे है, उसके बाद यूएसए का नाम आता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, और ये हुआ आपका ये देखिए यहाँ पे, अच्छा इतना ही है, तो चलिए इसका हम मैप ले लेते हैं अब। ये है, जैसे मैंने आपको बताया था कि जब हम जो मेजर और माइनर Rice एरियाज देख रहे थे तो वो ऐसे आके ऐसे आके ऐसे आके ऐसे घूमा हुआ था। लेकिन जब हम wheat की बात करेंगे तो मेनली हमारा ये जो अपर पार्ट है वो आएगा, खासकर ये जो इलाका है हमारा। तो माइनर एरियाज में देखिए राजस्थान का इलाका हो गया, इतना राजस्थान का है ना, ये देखिए ऐसे बना हुआ है, और ये गुजरात में भी पहुंचा हुआ है। लेकिन देखिए इधर नील है, इधर नील है, कहीं कुछ नहीं है, है ना। तो ये यहाँ से आप इसको इतना हिस्सा भी कवर कर देंगे और थोड़ा सा नीचे ले आएंगे, यानी मध्य प्रदेश में भी घुस जाएंगे, और ये उत्तर प्रदेश का इतना इलाका है, ये तो Rice वाला मेन रीजन था तो इसलिए इसको हल्का दिखाया गया है। तो ये आपका माइनर एरिया हो गया और ये आपका पूरा मेजर एरिया हो गया। थोड़ी सी प्रैक्टिस करेंगे तो आपको आ जाएगा। पंजाब, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश है ना, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, इतना यहाँ से देखिए झांसी यहाँ लटका हुआ है, ये पूरा मध्य प्रदेश, ये बुंदेलखंड का इलाका है। तो पानी जहाँ कम बरसता है वहाँ पे wheat की पैदावार अच्छी खासी हो जाती है। तो ये मैप भी क्लियर हो गया और हम आगे बढ़ते हैं। millets, देखिए millets में ज्वार, बाजरा, रागी ये सब आ जाएंगे और न्यूट्रिशनल क्रॉप्स होती हैं ये, और इन्हें कोर्स ग्रेन्स भी कहा जाता है। मोटे अनाज के मोटे दाने होते हैं इनके, मोटे अनाज वाले फसलें हैं। They have very high nutritional value, इनकी न्यूट्रिशनल वैल्यू काफ़ी होती है। और रागी तो आयरन में काफ़ी रिच है, कैल्शियम में, और इसके अलावा और भी माइक्रो न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं, रफेज पाया जाता है। ज्वार जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्रॉप है, इसका भी प्रोडक्शन अच्छे खासे एरिया में होता है और it is a rainfed crop, मतलब कि वर्षा के पानी से इसका उत्पादन होता है और इसलिए मॉइस्ट एरियाज में इसका उत्पादन होता है, जहाँ पे इरिगेशन की आपको आवश्यकता नहीं पड़ती है। मतलब मॉइस्चर बना रहना चाहिए, क्योंकि आप इरिगेशन से आपसे सींच तो सकते हो लेकिन वातावरण की मॉइस्चर कहाँ से लाओगे। और major jowar producing states are Maharashtra है, कर्नाटका है, आंध्र प्रदेश है, मध्य प्रदेश। इसमें भाई उत्तर भारत को और, और नॉर्दर्न इंडिया के स्टेट्स को मत लेके आइएगा। वैसे millets अगर इनका टेम्परेचर वगैरह पूछा जाए तो आप लिख सकते हो ट्वेंटी से आप थर्टी फाइव डिग्री सेल्सियस लिख सकते हो। रेनफॉल आप ट्वेंटी फाइव से सेवेंटी फाइव सेंटीमीटर लिख सकते हो। और सॉइल पूछी जाए तो थोड़ा चेंज कर लीजिए, आप लोमी सॉइल लिख दीजिए। और ऊपर जो हम लोग क्ले से सॉइल यूज़ कर रहे थे, वैसे लोमी सॉइल अच्छी होती है हर फसल के लिए, क्योंकि इसमें सैंड सिल्ट क्ले का मिश्रण होता है। इसमें भी वही चाइना लीड करता है, यूएसए है, फिर इंडिया आता है। और वर्ल्ड में बात करें तो भाई यूएसए लीड करता है, एक्सपोर्ट करता है काफ़ी। और जो बाजरा है ना, इसे तो पर्ल मिलेट भी कहा जाता है, पर्ल मिलेट, समझे आप। इसके बाद ये मैप दिया गया तो मैंने स्टडी कर लिया हमने गेहूं वाला। pulses नहीं, pulses के पहले और बाजरा के बारे में अलग से भी दिया गया। Bajra grows well on sandy soils, तो सैंडी सॉइल में फसल अच्छी होती है और सैलो ब्लैक सॉइल भी ठीक है। Major bajra producing states are Rajasthan है, उत्तर प्रदेश है, महाराष्ट्र है, गुजरात है, हरियाणा है। Ragi is a crop of dry season, dry region की क्रॉप है भाई रागी। ज्वार रेन फेड था तो रागी ड्राई रीजन की क्रॉप है, मतलब ये सूखे इलाकों में भी हो जाती है।
और रेड और ब्लैक सॉइल इसके लिए अच्छी है। सैंडी लोमी सॉइल भी अच्छी है और शैलो ब्लैक सॉइल भी अच्छी है। मतलब सैंडी लोमी ये सब ब्लैक आप यूज़ कर सकते हो। Major ragi producing states are Karnataka, Tamil Nadu, Himachal Pradesh, Uttarakhand, Sikkim, Jharkhand, Arunachal Pradesh. तो दोनों की सॉइल लगभग लगभग सेम है। रागी कुछ ज़्यादा ही ड्राई रीजन्स में हो सकती है, लेकिन बाजरा भी ड्राई रीजन में हो सकता है। ये दरअसल मोटे अनाज हैं। ज्वार की बात करते हैं तो भाई उसके लिए कुछ मॉइस्ट सीजन चाहिए होता है। आगे चलते हैं और ये आगे आपका pulses का, जी हाँ, ये तो बहुत हमारे जो डाइट है हमारा बैलेंस डाइट उसमें ज़रूरी है। तो pulses यानी दालें, इन्हें दलहन की फसल कहा जाता है। India is the largest producer as well as the consumer of pulse. दुनिया में उत्पादन भी सब ज़्यादा करता है और लोग इसको इस्तेमाल भी ज़्यादा से ज़्यादा कर लेते हैं। प्रोड्यूसिंग एंड कंजम्पशन हाई है इंडिया में। These are the major source of protein in vegetarian diet. तो जो लोग शाकाहारी हैं उनके लिए प्रोटीन का सोर्स है pulses. अंडा मीट नहीं खाते हो तो दाल पियो। और ये कौन सी क्रॉप है भाई? खरीफ क्रॉप। आप जनरली इसको खरीफ सीजन में लेके चलिए। Major pulses that are grown in India are जैसे अरहर हो गई, तुर की दाल है, उड़द है, मूंग है, मसूर है, पीस, ये तो आपने घर में देखा भी होगा, और चने की दाल। Can you distinguish which of these pulses are grown in the kharif season? कौन सी खरीफ सीजन में होती हैं और कौन सी रबी सीजन में? तो देखिए भाई, मैंने जनरली खरीफ बताया था, आप रबी भी इसमें शामिल कर लीजिए। अब जैसे जो मूंगी है, उड़द है, ये सब तो समझ लीजिए आप खरीफ क्रॉप में ही इनको हम इंक्लूड कर लेते हैं। अब जैसे अरहर है तो ये खरीफ से शुरू होकर रबी तक चली जाती है। अब जैसे मटर है, चना है, ये रबी क्रॉप्स हैं। ये wheat के साथ आपको मटर, चना ये सब इंक्लूड करना है। सरसों, सरसों तो खैर तिलहन की फसल हो जाएगी, ऑयल सीड। तो pulses नीड लेस मॉइस्चर, इन्हें लेस मॉइस्चर की आवश्यकता पड़ती है और ड्राई कंडीशंस में भी उग जाती हैं। जैसे अरहर है, इन्हें हल्की फुल्की सिंचाई मिल जाए तो ये अच्छी पैदावार दे देते हैं। बीइंग अ लेगुमिनस क्रॉप, मतलब इनकी जो जड़ें होती हैं उनमें गांठें होती हैं। All these crops except arhar, अरहर को छोड़ दिया जाए, helps in restoring soil fertility. Soil fertility को रिस्टोर करती हैं, नाइट्रोजन फिक्सेशन करती हैं, एयर से लेकर नाइट्रोजन को फिक्स करती हैं सॉइल में, जिससे उनकी फर्टिलिटी बढ़ती है। इसलिए these are mostly grown in rotation with the crops, इसलिए इन्हें रोटेशन क्रॉप में हम यूज़ करते हैं। रोटेशन क्रॉप का मतलब आप समझे, जैसे मान लीजिए हमने wheat उगाया, ठीक है, अब wheat के बाद उसी फसल जहाँ पे हमने wheat को उगाया था उसी मिट्टी में अगर हम कोई ऐसी फसल लगा देते हैं pulses की जो नाइट्रोजन फिक्सेशन करती हों, तो उससे क्या होगा कि जो wheat ने इससे जो फर्टिलिटी खींची होगी तो वो प्लांट्स उसको दोबारा उसमें फिक्स करके थोड़ी सी फर्टिलिटी को रिगेन करने की कोशिश कर सकते हैं। तो फर्टिलिटी को रिस्टोर करने में मदद करती हैं, उस फसल को यहाँ पे हमें उगाना चाहिए। अब जैसे आलू वगैरह है, इसे भी आप रबी क्रॉप में गिन सकते हो। तो अब आलू जहाँ पे लगाया जाता है, कहा जाता है कि वो खेत भी फर्टाइल बन जाता है।
दाल आपने उगाई हुई है तो कहा जाता है कि वो खेत भी फर्टाइल बन जाता है, तो उसमें आप कोई ऐसी फसल लगा सकते हो बाद में जिसे फर्टिलिटी की ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। और फिर आप उसी खेत में, उसी एरिया में ऐसी फसल लगा दीजिए जो फर्टिलिटी को रिगेन करने में मदद करती है, रिस्टोर करने में मदद करती है। फिर आप कोई ऐसी फसल उगा लीजिए फर्टिलिटी को ज़्यादा ज़रूरत जिसको महसूस होती है। तो इससे फर्टिलिटी यूज़ करने वाली फसल और फिर फर्टिलिटी दोबारा देने वाली फसल, ये क्रॉप रोटेशन आप कह सकते हो। Major pulse producing states in India और मध्य प्रदेश में pulses काफ़ी ज़्यादा होती हैं, राजस्थान है, महाराष्ट्र है, उत्तर प्रदेश है, कर्नाटका है। maize यानी मक्का, जैसे ही मक्का का ख्याल आता है यूएसए का ख्याल आ जाता है, है ना। कॉर्न भी कहा जाता है वहाँ पे, लीडिंग प्रोड्यूसर है। और इसका साइंटिफिक नेम देखें तो जी मैज, ये, ये इसे ड्रॉट रेजिस्टेंट और एग्रो वर्सेटाइल क्रॉप भी कहा जाता है। अलग अलग सीजन में इसे आप उगा सकते हो। वैसे वास्तव में ये आप इसे खरीफ क्रॉप में गिन सकते हो, लेकिन इसे ठंडी के सीजन में भी उगाया जाता है। टेम्परेचर पहले हम देख लेते हैं इसमें कितना दिया है। It is a crop which is used both as food and fodder. तो लोग इसे खाने के लिए भी यूज़ करते हैं और जानवरों के चारे के लिए भी यूज़ करते हैं। अगर क्वेश्चन पूछा जाए तो आप maize का एग्जांपल दे सकते हो कि which crop is used as food and fodder both. It is a kharif crop. तो खरीफ क्रॉप है जो मैंने अभी आपको बताया था, which requires temperature between 21 degree Celsius 27 degree Celsius. तो देखिए इसका तो क्लियर कट टेम्परेचर बताया गया है, जहां आपको 25 प्लस में मिल जाए, समझ लीजिए गर्मी का सीजन है। अब इसकी रेंज आपको डिफरेंट डिफरेंट मिलेगी। जैसे मैं यहाँ लिखता तो 15 से 27 लिखता, क्योंकि ये ठंडियों में भी हो जाती है। Grows well in old alluvial soil. Old alluvial जिसे भांगर कहते हैं हम लोग ना, अच्छी पैदावार होती है। In some states like Bihar maize is grown in rabi season. देखिए मैंने बताया था ना, बिहार में रबी सीजन में उगाई जाती है। Use of modern input such as, इसके लिए इसे आप कमर्शियल फसल भी मान सकते हैं। तो एच वाई बी सीड्स का यूज़ होता है, फर्टिलाइजर्स और इरिगेशन फैसिलिटीज़ का यूज़ होता है, जिससे कि हमारे यहाँ maize का प्रोडक्शन काफ़ी बढ़ रहा है। Major maize producing states are Karnataka है, मध्य प्रदेश है, उत्तर प्रदेश है, बिहार है, आंध्र प्रदेश है, तेलंगाना। और अगर हम बात करें मिट्टी की तो सीधा सा आप लिख दीजिए लोमी मिट्टी ज़्यादा अच्छी है। अब मेजर प्रोड्यूसिंग एरिया मैंने आपको बताया था कि यूएसए है, चाइना है, ब्राज़ील है, फिर इंडिया भी आता है। अच्छा खासा प्रोटीन भी होता है इसके अंदर। इसके बाद food crops other than grains, तो will take up this topic in the fourth tutorial of this chapter. Okay, this just says goodbye. See you in the next tutorial. Till then, study well and take care.